आज हम आपको वो स्टाइलिस दाड़ी पाने में मदद करेंगे, जिसकी आपको हमेश्था से चाहत थी. कुदरती तोर पर दाड़ी को बढ़ने दीजिए. हर पुरिश के लिए ये अलग समय होता है. जब आप लंबाई से खुश हों, तो अपना स्टाइल चुनिए. अब जिलेट स्टाइलर जैसा उपकरन लीजिए, जो शेव, नक्षन और काटने में मदद करें. अब जहरे को स्वचित करने का समय आ गया है. कंगी की लंबाई देखिए और अटेश्मेंट का इस्तमाल करिए. पहले लंबाई वाला अटेश्मेंट रखिए, क्यूंकि बाद में अगर चाहें, तो हम और छोटा कर सकते हैं. दाड़ी को बराबर काटिए, फिर कंगी की अटेश्मेंट हटाईए, और आकार देने के लिए बाल काटिए. जांच लीजिए के अटाड़ी हर तरफ से बराबर हो. अब अपने चेहरे को शेफ करने के लिए तयार करिए. शेफ जेल इस्तमाल करिए. इससे बाल गिले रहते हैं, जलन से बचाओ होता है, और रेजर असानी से चलता है. अब बाकिक जगा को नस्दीकी शेफ दीजिए. ब्नेट को अक्सर दोईए. गरदन को शेफ करना ना भूलिए. और अगर ज़रुरत पड़े, तो शेफ करने का जेल दुबारा लगाईए. अपने गाल और कलम को स्टाइल करने के लिए, पीछे लगा हुआ प्रेसिजिन ट्रिमर इस्तमाल करिए. ठंडे पानी से अपना चेहरा धोईए और इसे खुश कर लीजिए. अपनी तवचा को मलाइम रखने के लिए हाइडरेटिंग आफ्टर शेफ लगाईए. अब इस शो स्टापर दाड़ी को नरम रखने के लिए दाड़ी का तेल इस्तमाल करिए. और सुजहाव के लिए ये वीडियोज देखिए. नई वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए. और अपनी फेवर्ट दाड़ी का स्टाइल हमें कॉमेंट्स में बताइए.